दोस्तों, आजकल कंपनियाँ कैसे एम्प्लॉय को अपॉइंटमेंट कर रही है अपने कंपनी में जो उनके काम को तेज़ी से फिनिश कर सके। तो हम इस Video में excel के कुछ ऐसे Top 20 Shortcuts Key लेकर आए हैं जो आपके काम को तेज़ी से तो फिनिश करने वाले ही हैं, साथ ही साथ अगर आप इन सारे shortcuts key का यूज़ करते हैं तो आप अपने बॉस को, अपने कलीग्स को, किसी को भी इम्प्रेस कर सकते हैं, क्योंकि आपको excel operate करते समय माउस छूने की ज़रूरत पड़ने वाली नहीं है। आप सारा काम इस shortcuts key के द्वारा परफॉर्म कर सकेंगे अगर आपने ये सारे shortcuts key याद कर लिए। हमने इस चीज़ का भी ध्यान रखा है जो आपके डेली रूटीन के वर्क में डेली यूज़ होने वाले जो सारे shortcuts key हैं वो सारे इसमें कंबाइंड है। तो आइए Video को आरंभ करते हैं। Namaskar Dosto, मेरा नाम है अभिजीत, आपका सच्चा साथी, सच्चा हमसफ़र, और आप देख रहे हैं Abhijeetji Technical 4M। तो दोस्तों, जो हमारा सबसे पहला shortcuts key है वो है आपका अल्ट एच ई ए। तो अगर मान लीजिए दोस्तों, अगर आपके पास डेटा इस टाइप से है, अब मान लीजिए आपको इन पूरे को डेटा को क्लियर करना है, तो आप पहले क्या करते हैं, डेटा को सिलेक्ट करते हैं, फिर डिलीट से इसको डिलीट करते हैं, फिर यहाँ से सिलेक्ट करते हैं माउस से और इसको पूरा ऐसे डिलीट करते हैं, राइट। लेकिन हम shortcuts key के द्वारा इसे क्विकली परफॉर्म करने वाले हैं। हम क्या करेंगे, डेटा को सिलेक्ट करेंगे सबसे पहले, उसके बाद क्या करेंगे, अल्ट एच ई ए प्रेस कर देंगे, आप देखेंगे डेटा क्लियर हो चुका है। चलिए अपने नेक्स्ट shortcuts key की ओर मूव करते हैं। दोस्तों, अगर हमें सीट को इंसर्ट करना है तो हम लोग क्या करते हैं, सीट पे जाते हैं, राइट क्लिक करते हैं और इंसर्ट करके ऐसे सीट को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से इंसर्ट करते हैं वन बाय वन। अगर हमें क्विकली इंसर्ट करना है सीट तो हम क्या करेंगे, शिफ्ट की के साथ एफ इलेवन प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे सीट इंसर्ट हो चुका है। आपको जितना सीट इंसर्ट करना है आप एफ इलेवन प्रेस करते जाएंगे। इस चीज़ का ध्यान रखना कि शिफ्ट की आपको कंटिन्यूसली प्रेस किए रखना है, ठीक है। उसके बाद आप एफ इलेवन प्रेस करते जाएंगे तो आप देखेंगे सीट इंसर्ट होती जा रही है, ठीक है। दोस्तों, हमने आपको प्रैक्टिस फाइल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, इन सारे shortcuts key का आप उसे डाउनलोड करके इसे रिमेंबर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अपने नेक्स्ट shortcuts key की ओर चलते हैं। हमारा है दूसरा कंट्रोल स्पेस। दोस्तों, अगर मुझे मान लीजिए इस कॉलम को सिलेक्ट करना है तो हम लोग माउस से सिलेक्ट करते हैं। अगर आपको क्विकली सिलेक्ट करना है तो आप प्रेस करेंगे कंट्रोल के साथ स्पेस, तो आप देखेंगे कॉलम सिलेक्ट हो चुका है। अब मान लीजिए आपको मल्टीपल कॉलम सिलेक्ट करना है तो कंट्रोल के साथ आपने स्पेस सिलेक्ट किया तो आपका कॉलम सिलेक्ट हो चुका है एल। अब आपको शिफ्ट की को प्रेस करना है और राइट साइड आपको जाना है कॉलम सिलेक्ट करते हुए, तो राइट एरो प्रेस करते जाएंगे तो आपका मल्टीपल कॉलम सिलेक्ट होता जाएगा। लेफ्ट साइड जाएंगे तो लेफ्ट साइड का आपका कॉलम सिलेक्ट होता जाएगा। चलिए अपने नेक्स्ट shortcuts key की ओर चलते हैं। अब दोस्तों मान लीजिए आपको रो सेलेक्ट करनी है तो आप क्या करते हैं, माउस से इस पर क्लिक करते हैं तो पूरा रो सेलेक्ट हो जाता है। आपको नीचे जाना है तो आप क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हुए नीचे जाते हैं तो आपका इस तरह मल्टीपल रो सेलेक्ट होता है। तो हम shortcut key के बारे में बात कर रहे हैं तो हम क्विकली shortcut key के द्वारा परफॉर्म करेंगे। हम करेंगे शिफ्ट के साथ स्पेस, तो आप देखेंगे ये वाली रो सिलेक्ट हो चुकी है। जहाँ भी आपका कर्सर रहेगा वो वाला रो पूरा सिलेक्ट हो जाएगा जब आप शिफ्ट के साथ स्पेस प्रेस करेंगे, ठीक है। अब आपको नीचे जाना है तो शिफ्ट की को आपको प्रेस किए रखना है और डाउन एरो प्रेस करते जाएंगे तो आप देखेंगे मल्टीपल रो सिलेक्ट होता जा रहा है। चलिए अपने नेक्स्ट shortcuts key की ओर मूव करते हैं।
अब हमारा नेक्स्ट shortcuts key है अल्ट एच ई सी। इसमें क्या है आप देखेंगे, अगर मान लीजिए दोस्तों अगर मुझे इस डेटा को पूरा क्लियर करना है लेकिन format जो हमारा है उसको हमें मेंटेन किए रखना है, तो इसे आप सेलेक्ट करके एक तो डिलीट की प्रेस कर देंगे तो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। या तो आप shortcuts key के द्वारा करना है तो आप alt H E C press करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका जो डेटा था वो क्लियर हो चुका, लेकिन आपका format as it is maintain है। चलिए अपने नेक्स्ट shortcut key की ओर मूव करते हैं। अब हमारा आता है अल्ट ई एल यानी डिलीट सीट। अब दोस्तों अगर मान लीजिए आपके पास इस तरह सीट इंसर्ट है, ठीक है, मान लीजिए यहाँ मैंने दो सीट इंसर्ट किया, अभी आप इस सीट पे हैं, अगर आपको इसे डिलीट करना है तो आप प्रेस करेंगे अल्ट ई एल, देखिए डिलीट हो गया। अब मान लीजिए आपके सीट में अगर कोई डेटा टाइप है, कोई लिखा है, अगर अब आप अल्ट ई एल प्रेस करेंगे तो एक बार कंफर्मेशन मांगता है, Microsoft Excel will permanently delete this sheet, do you want to continue, आपको इंटर मार देना है। अगर आपको क्विकली डिलीट करना है अल्ट ई एल प्रेस करना है और इंटर मार देना है, तो आप देखेंगे सीट डिलीट हो चुकी है। चलिए अपने नेक्स्ट shortcuts key की ओर मूव करते हैं। अब हमारा है अल्ट एच ओ आई। अब मान लीजिए दोस्तों आपने यहाँ कुछ टाइप किया, जैसे राम कुमार शर्मा, ठीक है, ये आपने टाइप किया, तो अभी आप देख रहे हैं जो हमारा कुमार और शर्मा है अगले वाले कॉलम पे जा रहा है, आपको दिख रहा है ऐसा। तो, तो आपको इसी कॉलम में से ऑटो फिट करना है, तो आप तो यहाँ डबल क्लिक करके कर सकते हैं, यहाँ जब ऐसा सिंबल बनने लगे तो, तो ये देखेंगे ऑटो फिट हो चुका, राइट। या तो आप अगर इसे शॉर्टकट की के द्वारा परफॉर्म करना चाहते हैं तो प्रेस करेंगे अल्ट एच ओ आई, तो ऑटोमेटिक जो आपकी टेक्स्ट की लेंथ है उसके अकॉर्डिंग ये कॉलम ऑटो फिट हो जाएगा। आप देख रहे हैं टेक्स्ट की लेंथ ये है तो ये देखिए ऑटोमेटिक फिट हो गया। जैसे और एग्जांपल के साथ समझते हैं, जैसे मैंने लिखा राम, ठीक है, और यहाँ मैंने लिखा अमित और अमित कुमार शर्मा, ठीक है। अभी हमारा कर्सर इस कॉलम पे है, तो अब हम जब अल्ट एच ओ आई प्रेस करेंगे तो आप देखिएगा ऑटो फिट हो चुका है ये वाला कॉलम। जो हमारी सबसे बड़ी टेक्स्ट होती है उसके लेंथ के अकॉर्डिंग ये कॉलम ऑटो फिट होगा, ठीक है। चलिए अपने नेक्स्ट shortcut key की ओर मूव करते हैं। अब हमारा आता है अल्ट एच ओ ए, ठीक है। अब मैंने टाइप किया जैसे अमित कुमार, पहले मैं कॉलम को ऑटो फिट करूंगा, alt H O I press किया तो हमारा कॉलम ऑटो फिट हो गया। कहीं कहीं आपने देखा हो कि रो की जो हाइट होती है इस टाइप से आपको दिखेगी, ठीक है। तो अगर आपको रो के हाइट को ऑटो फिट करना है तो जब आपका इस टाइप से सिंबल बने तो इस पर क्लिक करके आप ऑटो फिट कर सकते हैं। हम यहाँ shortcuts key की बात कर रहे हैं तो इसे हम shortcuts key के द्वारा परफॉर्म करेंगे। हम प्रेस करेंगे अल्ट एच ओ ए, तो आप देखेंगे रो ऑटो फिट हो चुकी है। अगर आपके पास मान लीजिए मल्टीपल रो इस टाइप से हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ भी है, ठीक है, और यहाँ भी है आपको, ठीक है, और यहाँ भी है, ठीक है, यहाँ भी कुछ लिखा है जैसे अमित, ठीक है, यहाँ मोहन, इस तरह आपकी जितनी भी मल्टीपल रो है आपको क्या करना है, बस सेलेक्ट करना है पूरा और प्रेस करना है अल्ट एच ओ ए, तो आप देखेंगे ऑटो फिट हो जाएगा। अब इसी तरह आपका अगर पास मल्टीपल कॉलम भी ऑटो फिट करना है तो आप इसी तरह सेलेक्ट करके उनको ऑटो फिट कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको यहाँ बताया था alt H O I column auto fit करने के लिए, अगर मान लीजिए यहाँ लिखा है, जैसे मैं इसको डिलीट करता हूँ, ठीक है, आपने देखा होगा जब आप कहीं से डेटा डाउनलोड करते हैं, आपके डेटा जो कॉलम होते हैं वो ऑटो फिट नहीं होते। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले मैं बता रहा हूँ, जैसे इस टाइप से यहाँ मैंने डेटा लिखा, फिर मैं यहाँ राम कुमार लिखा, अनीता जैसे मैंने लिख दिया, ठीक है, फिर मैंने मोहन लिख दिया, शर्मा लिख दिया, ठीक है, फिर मैंने अंकुर पाठक लिख दिया, ठीक है। तो इस टाइप से अगर आपको डेटा, सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी आप डेटा डाउनलोड करेंगे कंट्रोल ए करिए, ठीक है, सारा डेटा सेलेक्ट हो जाएगा और अल्ट एच ओ आई प्रेस करिए तो सारे कॉलम ऑटो फिट हो जाएंगे। आप देखिए ये भी हमारा ऑटो फिट हो गया टेक्स्ट के लेंथ के अकॉर्डिंग, और ये भी और ये भी। तो जब भी आप डेटा कहीं से डाउनलोड करें सबसे पहले कंट्रोल ए सिलेक्ट करिए, क्योंकि वो कॉलम ऑटो फिट नहीं होते हैं जिसके कारण वो श्रिंक रहते हैं, तो हमारे पूरी टेक्स्ट की विजिबिलिटी नहीं आती। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कंट्रोल ए से पूरे डेटा को सिलेक्ट करना है और सबसे पहले आपको यही काम करना है अल्ट एच ओ आई, तो आपके कॉलम ऑटो फिट हो जाएंगे। अगर आपकी रो भी हाइट उसी टाइप से तो आप प्रेस करेंगे अल्ट एच ओ ए रो के हाइट को ऑटो फिट करने के लिए, राइट। चलिए अपने नेक्स्ट शॉर्टकट्स की ओर मूव करते हैं। अब हमारा आता है अल्ट आई आर, ठीक है। अगर मान लीजिए आपका कर्सर यहाँ पे है, ठीक है, जैसे मैं लिखता हूँ राम, ठीक है, यहाँ मैंने लिखा अमित, ठीक है, यहाँ मैंने मोहन और यहाँ मैंने अनीता, ठीक है। अब मान लीजिए आपको राम और अमित के बीच में एक रो इंसर्ट करना है, तो हम अपना कर्सर अमित पे रखेंगे और प्रेस करेंगे क्या, अल्ट आई आर, तो आप देखेंगे रो इंसर्ट हो चुका है। अब मान लीजिए आपको मल्टीपल रो इंसर्ट करनी है, जैसे आपको पांच रो इंसर्ट करनी है राम और अमित के बीच में, तो अमित पे आपने अपना कर्सर रखा, शिफ्ट स्पेस से सेलेक्ट किया पूरा रो और शिफ्ट की को अपने कीबोर्ड से प्रेस किए रखना है और पांच रो आप नीचे जाएंगे, तीन चार पाँच, ठीक है। अब आप प्रेस करेंगे अल्ट आई आर, तो आप देखेंगे पांच रो इंसर्ट हो चुकी है। तो इस तरह आप अपने अकॉर्डिंगली रो इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अपने नेक्स्ट शॉर्टकट्स की ओर मूव करते हैं। अब हमारा आता है क्विकली इंसर्ट कॉलम। अब मान लीजिए मैंने जैसे यहाँ राम, इसी में भी लिखा, जैसे यहाँ लिखा है आपका सीरियल नंबर, डेट, ठीक है, फादर नेम, ठीक है, सिटी, ठीक है, एड्रेस, ये लिखा है मेरा, ठीक है। अब मान लीजिए आपको डेट और फादर नेम के बीच में कॉलम इंसर्ट करना है, अगर आपको सिंगल कॉलम इंसर्ट करना है तो अपना कर्सर कहाँ रखना है, सबसे लास्ट में, क्योंकि हमने फादर नेम, डेट और फादर नेम के बीच में बोला तो आपको सबसे लास्ट में रखना है, यानी फादर नेम में अपना कर्सर आपने रखा और अब आप प्रेस करेंगे अल्ट आई सी, तो देखिए एक कॉलम इंसर्ट हो चुका है। अगर आपको मल्टीपल करना है तो आप क्या करेंगे, कंट्रोल स्पेस के साथ मैंने आपको पहले बताया था कि कॉलम सेलेक्ट करने के लिए और शिफ्ट की को कंटिन्यूसली प्रेस किए रखना है अपने कीबोर्ड से। तीन कॉलम इंसर्ट करना है तो आप राइट साइड तीन कॉलम जाएंगे और अल्ट आई सी, तो आप देखेंगे तीन कॉलम इंसर्ट हो चुका है। तो इस तरह आप पूरा का पूरा अपना काम शॉर्टकट्स की के द्वारा परफॉर्म कर सकते हैं। आपको माउस छूने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली अगर आपने ये सारे शॉर्टकट्स की याद कर लिए तो। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा ये सारे शॉर्टकट्स की को याद करिए, आपके आने वाले लाइफ में ये आपको काफ़ी इंक्रीमेंट दिलाने में भी आपकी हेल्प करेंगे और आपको इंटरव्यू क्रैक करने में भी आपकी हेल्प करेंगे। क्योंकि अगर कोई इंटरव्यूअर आपको देखता है काम करते हुए शॉर्टकट्स की के द्वारा तो वो समझ जाता है कि बंदे में कुछ दम है, कुछ बात है, इसे जानकारी है excel के बारे में, ठीक है। चलिए अपने नेक्स्ट शॉर्टकट्स की ओर मूव करते हैं।
अब मान लीजिए दोस्तों अगर आपने कोई फॉर्मूला अप्लाई किया है, ठीक है, लेकिन आपको पता नहीं कि आपने फॉर्मूला कहाँ अप्लाई किया या आपने कहीं से सीट डाउनलोड्स किया है और आपको पता करना है कि इसमें फॉर्मूला कहाँ कहाँ अप्लाई है, तो आपको जस्ट क्या प्रेस करना है अपने कीबोर्ड से, कंट्रोल के साथ इस वाले आइकन को प्रेस करना है। तो आप देखेंगे जहाँ जहाँ फॉर्मूला लगा है वहाँ आपका ये फॉर्मूला विजिबल होने लग जाएगा, आप देख सकते हैं। फिर से आप जब कंट्रोल के साथ ये वाला आइकन प्रेस करेंगे तो ये फिर से एज it is अपने पुराने पोजीशन पे आ जाएगा, ठीक है। चलिए अपने नेक्स्ट shortcuts key की ओर मूव करते हैं। अब हमारा आता है कंट्रोल के साथ माइनस, ठीक है। इसमें हमारा delete cell, column and row, ठीक है। आपको मैंने पहले बताया था कि कॉलम को कैसे सिलेक्ट करना है, रो को कैसे सिलेक्ट करना है, ठीक है। अभी आप देखिए, अभी मान लीजिए मेरा कर्सर यहाँ पे है डब्ल्यू डब्ल्यू पे, तो मैं जब कंट्रोल के साथ माइनस प्रेस करूँगा तो हमारा ये डिलीट वाला डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। सबसे पहला हमारा क्या है, शिफ्ट सेल लेफ्ट, ठीक है। तो अभी मैं जैसे इंटर मारूंगा तो होगा क्या, ये वाला डिलीट हो जाएगा सेल और लेफ्ट वाला इधर शिफ्ट हो जाएगा। ये देखिए मैं जस्ट इंटर मारता हूँ तो ये देखिए, राइट, मैं कंट्रोल जेड करूँगा, फिर मैं कंट्रोल माइनस किया। अब हमारा था शिफ्ट सेल अप। अब मान लीजिए मैंने इसे इंटर मारा, ओके किया, तो होगा क्या, ये वाला सेल डिलीट हो जाएगा और ये ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, ये देखिए, है ना। फिर मैं कंट्रोल माइनस करता हूँ। अब हमारा आता है एंटायर रो, इस पर मैंने सेलेक्ट किया, ठीक है। अगर अब मैं एंटर मारूंगा तो ये मेरी पूरी रो यहाँ से यहाँ तक की डिलीट हो जाएगी, ये देखिए, ठीक है। फिर मैं कंट्रोल माइनस प्रेस किया। अब हमारा आता है एंटायर कॉलम, ठीक है। अब मान लीजिए अगर मैंने इस पर टिक किया और ओके किया तो ये पूरा कॉलम डिलीट हो जाएगा, ये देखिए, है ना। तो इसे आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग परफॉर्म कर सकते हैं। लेकिन कंट्रोल माइनस का सबसे ज़्यादा यूज हम किस सिचुएशन में करेंगे, अब मान लीजिए आपको जैसे यहाँ कुछ लिखा है, मैं नीचे लिखता हूँ, मैं इसको सबसे पहले अनमर्ज कर देता हूँ, ठीक है। अब मान लीजिए आपको यहाँ से यहाँ तक पूरी रो डिलीट करनी है, तो आप क्या करेंगे, शिफ्ट के साथ स्पेस रो सिलेक्ट करने के लिए, जो कि मैंने आपको पहले बताया था, शिफ्ट के साथ नीचे आप जाएंगे, सिलेक्ट करेंगे सारे डेटा को, और कंट्रोल के साथ अगर आप माइनस प्रेस करेंगे तो डायरेक्ट आपका क्विकली रो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको सिंगल डिलीट करना है तो शिफ्ट के साथ स्पेस सिंगल रो, कंट्रोल के साथ माइनस, ठीक है। तो इस तरह। अब मान लीजिए आपको कॉलम भी डिलीट करना है तो कंट्रोल के साथ स्पेस कॉलम सेलेक्ट करने के लिए अगर आप कंट्रोल के साथ अब माइनस प्रेस करेंगे तो ये देखिए हमारा डिलीट हो चुका है, ठीक है। मल्टीपल डिलीट करना है तो शिफ्ट के साथ आप राइट साइड सेलेक्ट करिए कॉलम को और कंट्रोल के साथ माइनस। तो इसका यूज़ आप रो और कॉलम को डिलीट करने के लिए भी क्विकली कर सकते हैं। उस समय आपका ये डायलॉग बॉक्स नहीं आएगा, अगर आप कंट्रोल माइनस प्रेस करेंगे रो को पूरा सेलेक्ट करके तो ये डायलॉग बॉक्स आपको नहीं दिखेगा, डायरेक्ट आपका परफॉर्म हो जाएगा, रो या कॉलम डिलीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अपने नेक्स्ट shortcuts key की ओर मूव करते हैं। अब हमारा आता है insert new row and column, ठीक है। मान लीजिए मैंने यहाँ कुछ लिखा, जैसे मैं लिखता हूँ यहाँ, ठीक है, यहाँ भी कुछ लिखा, या मैंने यहाँ सीरियल नंबर लिखा, डेट लिखा, सिटी लिखा, ठीक है। अब मान लीजिए मुझे सीरियल नंबर और डेट के बीच में कॉलम इंसर्ट करना है यार, तो हम क्या करेंगे, एक तो हमने आपको बताया था अल्ट I R और अल्ट आई सी, ये दोनों वाला कॉलम और रो इंसर्ट करने के लिए। आपका दूसरा मेथड क्या है, आपको जैसे सीरियल नंबर और डेट के बीच में करना है तो आप क्या करेंगे, डेट को कंट्रोल स्पेस से सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट के साथ आपको क्या करना है, प्लस आइकन प्रेस कर देना है। तो आप देखिए एक कॉलम इंसर्ट हो चुका है, ठीक है। मैं कंट्रोल जेड करूंगा। अगर मान लीजिए आपको मल्टीपल कॉलम इंसर्ट करना है, जैसे तीन कॉलम, तो शिफ्ट के साथ आप क्या करेंगे, कंट्रोल के साथ स्पेस से कॉलम सिलेक्ट करेंगे, शिफ्ट से सिलेक्ट करेंगे, यहाँ तीन कॉलम जाएंगे राइट साइड, और कंट्रोल शिफ्ट के साथ प्लस। तो आप देखिए ये हमारा तीन कॉलम इंसर्ट हो चुका है। इसको मैंने आपको पहले बताया था अल्ट आई सी के द्वारा, ठीक है। तो इसे आप कंट्रोल शिफ्ट प्लस के द्वारा भी परफॉर्म कर सकते हैं। इसी तरह आप रो भी इंसर्ट कर सकते हैं, जैसे यहाँ कुछ लिखा है, ठीक है। अब मान लीजिए इन दोनों के बीच में आपको रो इंसर्ट करना है, मान लीजिए इन दोनों के बीच में आपको रो इंसर्ट करना है, तो इस पर आप कर्सर जाएंगे, शिफ्ट स्पेस से रो को सिलेक्ट करेंगे, एक करना है तो कंट्रोल शिफ्ट के साथ प्लस, तो एक मल्टीपल करना है तो इस पूरे को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट के साथ प्लस, तो आप देखेंगे तीन रो इंसर्ट हो चुकी है। तो चलिए अपने नेक्स्ट shortcuts key ओर मूव करते हैं। अब मान लीजिए दोस्तों आपने यहाँ लिखा सीरियल नंबर, ठीक है, डेट, ठीक है, सिटी, यहाँ आपको लिखना है, और यहाँ आपने लिखा एड्रेस। अब यहाँ आपको लिखना है ये डेटा है हमारा सिटी का, तो अभी आप क्या लिखते हैं, सिटी वाइज, जैसे मान लीजिए सिटी वाइज डेटा, ठीक है, आपने लिखा। अब आपको यहाँ से यहाँ तक पूरा मर्ज करना है, तो आप क्या करेंगे, इसको शिफ्ट के साथ सेलेक्ट करते जाइए यहाँ तक पूरा, ठीक है। उसके बाद आप जस्ट शॉर्टकट की प्रेस करेंगे alt H M M, alt H M M, तो आप देखिए ये हमारा मर्ज हो चुका है इस तरह से, ठीक है। चलिए अपने नेक्स्ट shortcuts key ओर मूव करते हैं। अभी आपने इसे मर्ज किया था कैसे, अल्ट एच एम एम से, ठीक है। अब मान लीजिए आप पास इस टाइप से डेटा है, आप इसे अनमर्ज करना चाहते हैं, तो आप प्रेस करेंगे अल्ट एच एम यू, तो आप देखेंगे ये फिर से अनमर्ज हो चुका है। चलिए अपने नेक्स्ट shortcut key ओर मूव करते हैं। अब मान लीजिए आपको ये डेटा है, है ना, ये डेटा यहाँ से यहाँ तक सारे सेल को एक साथ आपको मर्ज करना है। यहाँ लिखा है ना merge multiple cell into one large cell, यानी ये राम हमारा यहाँ से यहाँ तक मर्ज हो जाए, अमित हमारा यहाँ से यहाँ तक मर्ज हो जाए, मोहन हमारा यहाँ से यहाँ तक मर्ज हो जाए, श्याम हमारा यहाँ से यहाँ तक मर्ज हो जाए एक साथ। तो आपको जस्ट एक शॉर्टकट की प्रेस करना है अल्ट एच एम ए, तो देखिए आप एक साथ आपका क्विकली मर्ज हो चुका, ठीक है। अगर आप इस सिचुएशन में alt H M M press करेंगे तो क्या होगा, देखिए इसमें लिखा है merging cells only keeps the upper left value and discards other values, ठीक है। तो ये क्या करेगा, लेफ्ट साइड की सबसे ऊपर वाली वैल्यू रखेगा, बाकी सबको डिस्कार्ड कर देगा, और इस पूरे रेंज में सिर्फ आप देखेंगे ये वाली वैल्यू आपको दिखेगी। ये देखिए ओके, तो ये देखिए है ना। तो इस सिचुएशन में आप क्या प्रेस करेंगे, अल्ट एच एम ए। चलिए अपने नेक्स्ट shortcut key ओर मूव करते हैं।
अब हमारा अल्ट एस, अभी आप देख रहे हैं हमारा नेम है, प्रोडक्ट है, जनवरी फरवरी मार्च में सेल है और टोटल सेल हमने फॉर्मूला अप्लाई किया। अभी मैं इसको कंट्रोल सी करूंगा, सेलेक्ट करूंगा, कंट्रोल सी करूंगा और यहाँ मैं कंट्रोल we करूंगा तो अभी आप देखिए हमारा ज़ीरो ज़ीरो आ जा रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि ये हमारा क्या है, फॉर्मूला है, हमने फॉर्मूला को डायरेक्ट पेस्ट कर दिया। तो इस सिचुएशन में आप करेंगे क्या, इसको सेलेक्ट करना है, कंट्रोल सी से आप कॉपी कर लिए। अब आपको जहाँ भी ये वैल्यू एज it is ले जानी है टोटल सेल वाली, आप क्या करेंगे, अल्ट ई एस प्रेस करेंगे तो पेस्ट स्पेशल का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। आप डाउन एरो से वैल्यू सेलेक्ट करिएगा और इंटर, क्योंकि अभी क्या आ रहा था हमारा फॉर्मूला पेस्ट हो रहा था। अब हम इसे क्या करेंगे, वैल्यू पेस्ट करेंगे एज अ वैल्यू और इंटर मारेंगे तो देखिए हमारा वैल्यू आ चुका। चलिए अपने नेक्स्ट शॉर्टकट्स की ओर चलते हैं। अब दोस्तों हम बात करने वाले हैं कैसे हम शॉर्टकट की के द्वारा सेल्स के वैल्यू को सेलेक्ट कर सकते हैं या एक वैल्यू से दूसरे वैल्यू पे हम कैसे जंप करेंगे क्विकली और एक वैल्यू से लास्ट के वैल्यू को क्विकली हम कैसे सेलेक्ट करेंगे, ये सारे हम बात करने वाले हैं इस Video में। अभी आप देखिए हमारा यहाँ सीरियल नंबर पे कर्सर है। अगर हम राइट साइड एरो प्रेस करते हैं तो हमारा राइट साइड कर्सर जाता है, डाउन प्रेस करते हैं तो डाउन साइड, लेफ्ट प्रेस करते हैं तो लेफ्ट साइड और अपर एरो प्रेस करते हैं तो अपर साइड, राइट। अब मान लीजिए हमको सीरियल नंबर से डायरेक्ट जाना है सेल पे, तो हम क्या प्रेस करेंगे, कंट्रोल की को कंटिन्यूसली प्रेस किए रखना है अपने कीबोर्ड से और राइट एरो आप प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे डायरेक्ट आप जंप कर जाएंगे सेल पे। तो कंट्रोल की का यूज़ हम तब करते हैं जब हमें एक डेटा से लास्ट वाले डेटा पे जंप करना हो, ठीक है। अब देखिए अभी हमारा कर्सर देखिए सीरियल नंबर पे है, कंट्रोल की को हम अपने कीबोर्ड से प्रेस किए रखेंगे और अब हम डाउन एरो प्रेस करेंगे तो हम सबसे नीचे डेटा पे जंप कर जाएंगे, ये देखिए, ठीक है। अभी हमारा यहाँ है, अब हम फिर कंट्रोल की को प्रेस करेंगे, अब हमें इस साइड जाना है राइट साइड, तो ये देखिए हम राइट साइड करेंगे राइट एरो से, तो राइट साइड हम जंप कर जाएंगे। अब मान लीजिए मुझे लेफ्ट साइड फिर से वापस आना है तो कंट्रोल की को प्रेस किए रखना है और लेफ्ट एरो को जैसे प्रेस करेंगे तो देखिए हम लेफ्ट साइड फिर से जंप कर जाएंगे। यानी कंट्रोल की का यूज़ हम करते हैं दो डेटा के बीच में हमें जंप करना है स्टार्टिंग से लेके एंड तक, राइट। तो इतना आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब हम बात करेंगे हमें वैल्यू को कैसे सेलेक्ट करना है। आपको अपने कीबोर्ड से शिफ्ट की को प्रेस किए रखना है। अगर आप राइट साइड जाएंगे तो वन बाई वन आप देखेंगे जो सेल की वैल्यू है वो आपकी सेलेक्ट होगी, ठीक है। लेफ्ट साइड जाएंगे तो लेफ्ट साइड की वन बाई वन सेल या वैल्यू अगर है तो सेलेक्ट होती जाएगी, ठीक है। इतना आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है। ठीक है, मान लीजिए आपका कर्सर यहाँ है, ठीक है, लेफ्ट साइड के वैल्यू को सिलेक्ट करना है तो शिफ्ट की को लगातार प्रेस किए रखना है और लेफ्ट एरो से आप लेफ्ट साइड जाएंगे तो लेफ्ट साइड की वैल्यू सेलेक्ट होती जाएगी, ठीक है। अब मान लीजिए आपका कर्सर यहाँ पे है, ठीक है, मैंने शिफ्ट की को प्रेस किया कंटिन्यूसली और राइट साइड के एरो से मैं इस वैल्यू को सेलेक्ट करता गया, ठीक है, तो ये हमारी सेलेक्ट हो गई। अब हम जब डाउन एरो प्रेस करेंगे तो क्या होगा, इस सीक्वेंस के अकॉर्डिंग नीचे सेलेक्ट होगा। अभी हम आप देख रहे हैं पांच वैल्यू हमारी सेलेक्ट है, तो अब हम जब डाउन एरो प्रेस करेंगे तो पांच वैल्यू हमारी एक साथ नीचे की ओर सेलेक्ट होती जाएगी, ये देखिए।
है ना। अब चलिए हम आपको क्विकली वैल्यू को कैसे सिलेक्ट करना है वो हम आपको सिखाते हैं। हमने आपको कंट्रोल की का यूज़ बता दिया, शिफ्ट की का यूज़ बता दिया सिलेक्ट करने के लिए, कंट्रोल जंप करने के लिए एक डेटा से दूसरे डेटा की ओर। अब हम बात करेंगे कंट्रोल शिफ्ट का कॉम्बिनेशन। अब आपको कंट्रोल शिफ्ट की को कंटिन्यूसली प्रेस किए रखना है। अब मान लीजिए आपको सीरियल नंबर से और सेल को सेलेक्ट करना है एक साथ, कंट्रोल शिफ्ट की को कंटिन्यूसली प्रेस किए रखना है और राइट साइड एरो जब प्रेस करेंगे तो ये देखिए क्विकली सिलेक्ट हो गया। तो ये कैसे हुआ, कंट्रोल की क्या हुआ हमारा जंप किया, ठीक है, स्टार्टिंग से एंड तक, और शिफ्ट की क्या किया वन बाई वन सेलेक्ट करता चला गया, तो ये हमारा क्विकली सिलेक्ट हो गया। अब हम डाउन एरो प्रेस करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट की को प्रेस किए रखना है, डाउन एरो प्रेस करेंगे तो आप में देखेंगे हमारा नीचे का भी डेटा क्विकली सिलेक्ट हो गया, ठीक है। अब मान लीजिए आपका कर्सर यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे नीचे की वैल्यू को पूरा सिलेक्ट करना है, कंट्रोल शिफ्ट की को कंटिन्यूसली प्रेस किए रखना है और डाउन एरो प्रेस करेंगे तो ये देखिए पूरा सिलेक्ट हो गया। अब मान लीजिए हमारा कर्सर यहाँ पे है, ठीक है, अब मुझे अपर की वैल्यू क्विकली सिलेक्ट करनी है तो कंट्रोल शिफ्ट की को प्रेस करेंगे और अपर एरो, तो ये देखिए हमारा पूरा सिलेक्ट हो गया। राइट साइड की भी वैल्यू को पूरा सिलेक्ट करना है क्विकली, तो राइट एरो प्रेस करेंगे तो ये देखिए पूरा सिलेक्ट हो गया। तो इस तरह आप इसे प्रैक्टिस करके परफॉर्म कर सकते हैं क्विकली डेटा के वैल्यू को सिलेक्ट करने के लिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप वाकई मानिए आप सबसे यूनिक होंगे अपने ऑफिस में, और लोग भी आपके वर्क को देख के काफ़ी इंप्रेस होंगे, क्योंकि आप माउस का यूज़ करते ही नहीं हैं अपने excel को operate करने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों Video पसंद आया तो Video को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट Video में। जय हिंद।